नमस्कार और स्वागत है Bharat Yojna पे। Now Yunus meet Pakistan PM in New York, calls for SAARC revival. तो मोहम्मद यूनुस जो है पाकिस्तान के पीएम के साथ मिले न्यूयॉर्क में, ताकि सार्क रिवाइवल जो है, आपको मालूम होगा सार्क एक ग्रुप बना हुआ है जो india के आसपास वाले देश हैं, आठ देश मिलके सार्क का एक टीम बना हुआ है, तो उसी को रिवाइवल करने के लिए वहाँ दोनों मीट किए। तो उसी बारे में आज हम वीडियो में बात करने वाले हैं। Bangladesh ने सार्क को पुनर्जीवित करने के लिए पाकिस्तान से मदद मांगी, लेकिन भारत क्यों नहीं चाहता है। Bangladesh की कार्यवाहक सरकार ने मुखिया मोहम्मद यूनुस ने पाकिस्तान के प्रधानमंत्री shahbaz sharif से मुलाकात की और दक्षिण एशिया समूह सार्क को पुनर्जीवित करने की मदद मांगी, जिसमें भारत प्रमुख खिलाड़ी है। सबसे मेन जो है इस ग्रुप में भारत ही है, भारत के बिना कुछ नहीं हो सकता इस ग्रुप का। पाकिस्तान ने भी सार्क को पुनर्जीवित करने की बात कही थी, लेकिन भारत ने इस विचार को खारिज कर दिया था। यही कारण है कि Bangladesh की कार्यवाहक सरकार के प्रमुख मोहम्मद यूनुस ने पाकिस्तान प्रधानमंत्री shahbaz sharif से मुलाकात की और सार्क को पुनर्जीवित करने में इस्लामाबाद की मदद मांगी। सार्क एक ऐसा क्षेत्र समूह है जिसमें भारत की अहम भूमिका है। पाकिस्तान खुद दक्षिण एशिया क्षेत्र सहयोग संगठन समूह को पुनर्जीवित करने की वकालत कर रहा है, लेकिन भारत इस विचार के प्रति उत्साहित नहीं है। पाकिस्तान द्वारा भारत को आतंकवादी को पनाह देने और निर्यात करना मुख्य कारण था कि भारत ने क्षेत्र समूह को ठंडे बस्ते में डाल दिया, क्योंकि आपको मालूम ही है कि एक तरफ से पाकिस्तान वादा करता है, दूसरे तरफ से फिर वहाँ आतंकवादी अटैक करता है। इस कारण से ही भारत जो है इसको ठंडा रख दिया, कुछ बोला ही नहीं। हालांकि शेख हसीना के बाद Bangladesh सरकार द्वारा पाकिस्तान के साथ सार्क को पुनर्जीवित करने की बात ने इस अध्याय में एक दिलचस्प मोड़ ला दिया है। सार्क दक्षिण एशिया के आठ देशों का एक क्षेत्र अंतर सरकारी संगठन है, जिसमें Bangladesh है, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका शामिल है। इसकी स्थापना आठ दिसंबर उन्नीस सौ पचासी को हुई थी और इसका सचिवालय काठमांडू में है। पाकिस्तान का नाम लिए बिना भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर ने स्पष्ट किया कि भारत सार्क बैठक के लिए क्यों उत्सुक नहीं है। जयशंकर ने पिछले साल जून में ही कहा था कि भारत ऐसी स्थिति बर्दाश्त नहीं करेगा जहां रात में आतंकवाद हो और दिन में व्यापार हो, क्योंकि मालूम है आपको कि एक तरफ वहाँ वादा करता है, दूसरी तरफ रात को वहाँ पाकिस्तान जो है आतंकवादी भेजता है। इस कारण से ही मना किया गया है। ढाका ट्रिब्यून की एक रिपोर्ट के अनुसार सार्क पर फिर से चर्चा हो रही है, क्योंकि पच्चीस सितंबर को यूनुस और shahbaz sharif ने मुलाकात की और दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय संबंधों और सार्क के पुनरुद्धार पर चर्चा की। रैंड कॉरपोरेशन में राष्ट्रीय सुरक्षा और इंडो पैसिफिक विशेषज्ञ डेरेक जे ग्रॉसमैन ने एक्स पर टिप्पणी की, Bangladesh सार्क को पुनर्जीवित करने के लिए पाकिस्तान का समर्थन प्राप्त कर रहा है, भारत इससे खुश नहीं हो सकता। हालांकि एक कारण है कि भारत सार्क से दूर क्यों रह सकता है, लेकिन Bangladesh और पाकिस्तान इसे पुनर्जीवित करने के लिए बहुत उत्सुक हैं। उस पर जानने से पहले हमें ये जानना होगा कि भारत ने सार्क शिखर सम्मेलन से कब और क्यों खुद को अलग किया कर लिया था।
2016 के उरी हमले के बाद भारत सार्क से दूर रहा। पाकिस्तान ने कई बार सार्क को पुनर्जीवित करने पर जोर दिया, जबकि भारत ने अपनी बात पर अड़ा हुआ है। वह सार्क से अपनी वापसी जारी रखेगा। यह झगड़ा 2016 में तब शुरू हुआ जब उन्नीसवां सार्क शिखर सम्मेलन इस्लामाबाद में आयोजित किया जाना था। भारत ने 2016 में जम्मू और कश्मीर के उरी में एक सैन्य शिविर पर हमले के बाद पाकिस्तान द्वारा आतंकवाद को समर्थन दिए जाने पर चिंता जताई थी। उस हमले में 19 भारतीय सैनिक मारे गए थे। हमले के बाद भारत ने शिखर सम्मेलन से खुद को अलग कर लिया और उसके बाद Bangladesh, भूटान, अफगानिस्तान और श्रीलंका ने भी ऐसा ही किया। भारत ने वर्तमान सार्क अध्यक्ष नेपाल को बताया कि क्षेत्र में सीमा पार से बढ़ते आतंकवादी हमलों ने ऐसा माहौल बनाया है जो 19वें सार्क शिखर सम्मेलन के सफल आयोजन के लिए अनुकूल नहीं है। भारतीय विदेश मंत्रालय ने 2016 में एक बयान में कहा, इसके बाद भारत ने बार बार कहा कि वह दिन में आतंकवाद और रात में व्यापार का हिस्सा नहीं हो सकता। सार्क व्यापार को बड़ा बढ़ावा देता है। पाकिस्तान ने 2022 में सार्क शिखर सम्मेलन के लिए भी जोर दिया, लेकिन कोई सफलता नहीं मिली। इनके भारत से 2022 में वर्चुअली शामिल होने के लिए भी कहा था, लेकिन भारत ने मना कर दिया। जयशंकर ने 2023 में कहा था, कई मूल रूप से इसलिए मुश्किल है क्योंकि आप एक क्षेत्र संगठन कैसे बना सकते हैं जब एक सदस्य इस तथ्य को नहीं छिपाता है, बल्कि कभी-कभी इस तथ्य की घोषणा करता है कि वे अन्य सदस्यों के खिलाफ हिंसक कार्रवाई करते हैं। मैं सबसे तटस्थ शब्द का उपयोग कर रहा हूँ। हालांकि भारत और पाकिस्तान दोनों ही अपनी जमीन पर अड़े हुए हैं, लेकिन शेख हसीना सरकार के पतन के बाद Bangladesh के रुख में बदलाव आया। Bangladesh, जिसने 2016 में पीएम शेख हसीना के नेतृत्व में सार्क शिखर सम्मेलन से खुद को अलग कर लिया था, ने समूह को पुनर्जीवित करने का प्रयास नहीं किया, लेकिन अब बहुत कुछ बदल गया है। मोहम्मद यूनुस के नेतृत्व में Bangladesh समूह को पुनर्जीवित करने की कोशिश कर रहा है। शरीफ shahbaz sharif और मोहम्मद यूनुस की मुलाकात 25 सितंबर को न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में संयुक्त राष्ट्र महासभा की बैठक के दौरान हुई। उन्होंने दोनों देशों के बीच संबंधों को फिर से मजबूत करने की जरूरत पर चर्चा की। उस चर्चा में सार्क को फिर से जीवित करने की बात भी उठी। यूनुस सार्क को पुनर्जीवित करने की बात कर रहे हैं। कार्यभार संभालने के 20 दिनों के भीतर ही उन्होंने पहली बार इस बारे में बात की। अगस्त में यूनुस ने कहा कि सार्क यूरोपीय संघ की तरह रिश्तों का एक मॉडल हो सकता है, हमें आपसी लाभ के लिए मिलकर काम करना चाहिए। लेकिन अब यूनुस ने शरीफ का समर्थन हासिल कर लिया है। ढाका ट्रिब्यून की रिपोर्ट के अनुसार शरीफ ने कहा कि वह यूनुस का समर्थन करेंगे और दोनों देश क्षेत्रीय मंच को पुनर्जीवित करने के लिए कदम दर कदम आगे बढ़ेंगे। पाकिस्तान ने पहले भी सार्क को पुनर्जीवित करने का आह्वान किया है। ये पहली बार नहीं है कि जब पाकिस्तान ने सार्क को पुनर्जीवित करने की इच्छा जताई है। The don के अनुसार दिसंबर 2023 में तत्कालीन कार्रवाई प्रधानमंत्री अनवरुल हक काकर ने भी सार्क को पुनर्जीवित करने की उम्मीद जताई थी। काकर ने कहा कि मैं इस अवसर पर सार्क प्रक्रिया के प्रति पाकिस्तान की प्रतिबद्धता को दोहराना चाहूंगा। मुझे विश्वास है कि संगठन के सुचारू संचालन में मौजूदा बाधाएं दूर हो जाएंगी, जिससे सार्क के सदस्य देश परस्पर लाभकारी क्षेत्र सहयोग के मार्ग पर आगे बढ़ सकेंगे। लेकिन भारत सार्क को पुनर्जीवित करने के खिलाफ रहा है। Bangladesh और पाकिस्तान सार्क को पुनर्जीवित क्यों करना चाहते हैं? मेन इंपॉर्टेंट यही चीज़ है कि अचानक से 20 दिन हुआ नहीं है और मोहम्मद यूनुस इस बात को उठा रहे हैं, आखिर कारण क्या है? Bangladesh और पाकिस्तान के सार्क को पुनरुद्धार के पीछे व्यापार की अर्थव्यवस्था ही है। पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था खास्ता हाल है और वह अपने दैनिक खर्चों को पूरा करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के ऋण से ले रहा है। उन्होंने खाड़ी देशों से भी उधार लिया है। शेख हसीना के नेतृत्व में अच्छी आर्थिक वृद्धि देखने वाले Bangladesh में पिछले कुछ वर्षों में गिरावट आई है। इसके आर्थिक संकट के लिए भ्रष्टाचार को दोषी ठहराया जाता है। अपनी अर्थव्यवस्थाओं को पुनर्जीवित करने के लिए नोबेल पुरस्कार विजेता यूनुस और शरीफ दोनों ने सार्क पर नजर गड़ाए हुए हैं। ढाका ट्रिब्यून की रिपोर्ट से यह स्पष्ट है कि सार्क की बात करते समय उनके दिमाग में व्यापार ही था। इसमें कहा गया है कि शरीफ ने Bangladesh के कपड़ा और चमड़ा क्षेत्रों में निवेश करने में पाकिस्तान की रुचि व्यक्त की है और दोनों के बीच में ट्रेड हो सके। ये याद रखना होगा कि समूह में सबसे बड़ा खिलाड़ी भारत है, जो एक आर्थिक महाशक्ति है। भारत उन प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं में से एक है जो अभी भी उच्च दर से बढ़ रही है, जबकि बड़ी अर्थव्यवस्था लड़खड़ा रही है। एस एंड पी का अनुमान है कि सात परसेंट, लगभग सात परसेंट से अधिक वार्षिक दर के विकास से करते हुए भारत 2030-2031 तक विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगी। भारत जी ट्वेंटी और ब्रिक्स सहित कई समूहों का भी हिस्सा है। व्यापार और व्यवसाय के मामले में सार्क को भारत की जरूरत है, न कि इसके विपरीत। भारत को अपने सदस्यों के साथ संबंध बनाए रखने के लिए समूह की जरूरत है। नई दिल्ली एक बहुपक्षीय मंच के बिना ही द्विपक्षीय रूप से ऐसा कर सकता है। व्यापार और पुल बनाने की जरूरत के कारण ही Bangladesh और पाकिस्तान सार्क समूह के पुनरुद्धार के लिए जोर दे रहे हैं, जबकि विकास के इंजनों में से एक भारत अपने आतंकवाद विरोधी रुख पर अड़ा हुआ है। तो I hope कि आपको इस वीडियो से मालूम चल गया होगा कि किस कारण से सार्क को फिर से एक समझिए कि फिर से जिंदा करने का कोशिश किया जा रहा है, क्योंकि india तो एकदम छोड़ ही दिया है। क्योंकि आपको मालूम है कि पाकिस्तान एक तरफ वादा करता है, दूसरी तरफ रात को सुबह व्यापार, जैसे कि जयशंकर साहब ने भी बोला, सुबह व्यापार का बात करता है और रात को आतंकवादी भेजता है। तो उस कारण से ही भारत साइड लाइन ले लिया है पहले से ही। और आपको मालूम होगा इससे पहले जो है मीटिंग हुआ था, लास्ट बार जो मीटिंग हुआ था वो नेपाल काठमांडू में हुआ था 2016 में। उसके बाद से मीटिंग नहीं हुआ है। एक बार 2023 में मीटिंग करने का कोशिश किया गया, जो भारत, भारत को वर्चुअल मीटिंग के लिए बुलाया गया, पर भारत ने इनकार कर दिया, वर्चुअल मीटिंग भी नहीं किया। और ऐसे भी पाकिस्तान का हालत खराब है, तो वो चाहता है कि Bangladesh के साथ व्यापार हो, Bangladesh का भी, जिससे कि पाकिस्तान को फायदा हो सके। नमस्कार और स्वागत है Bharat Yojna पे। Now Yunus meet Pakistan PM in New York, calls for SAARC revival. तो मोहम्मद यूनुस जो है पाकिस्तान के पीएम के साथ मिले न्यूयॉर्क में, ताकि सार्क रिवाइवल जो है, आपको मालूम होगा सार्क एक ग्रुप बना हुआ है जो india के आसपास वाले देश हैं, आठ देश मिलके सार्क का एक टीम बना हुआ है, तो उसी को रिवाइवल करने के लिए वहाँ दोनों मीट किए। तो उसी बारे में आज हम वीडियो में बात करने वाले हैं। Bangladesh ने सार्क को पुनर्जीवित करने के लिए पाकिस्तान से मदद मांगी, लेकिन भारत क्यों नहीं चाहता है? Bangladesh की कार्यवाहक सरकार ने मुखिया मोहम्मद यूनुस ने पाकिस्तान के प्रधानमंत्री shahbaz sharif से मुलाकात की और दक्षिण एशिया समूह सार्क।